हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT परीक्षा तिथि के बारे में। UP TGT PGT की परीक्षा के साथ साथ हम बात करेंगे TGT PGT की EXAM DATE को लेकर कितनी पालियों में आपकी परीक्षा होने जा रही है। परीक्षा केंद्र के साथ साथ अगर बात की जाए क्वेश्चन पेपर को लेकर, साथ ही Admit Card के बारे में एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं मुद्दे की। और आज एक मुद्दा आप सभी के लिए ये भी है कि छोटी दीपावली की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी कंफ्यूज होंगे, सर दिवाली कब है, 31 या 1 की। आप क्या पूरा देश ही कंफ्यूज है, लेकिन कंफ्यूज तो वो भी हैं जो दिवाली मनाना तो चाहते हैं, लेकिन ये बेरोजगारी जो है वो आपको दिवाली मनाने नहीं दे रही है। लेकिन मेरी दिल से ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी के लिए हैं। ये दिवाली जैसे भी निकले, लेकिन अगली दिवाली हैप्पी वाली दिवाली होगी और निश्चित तौर पर TGT PGT या अन्य भर्तियों का टारगेट बनाकर तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को आपको सफलता मिलेगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ शुरुआत करते हैं मुद्दे की TGT और PGT EXAM DATE के बारे में। तो बात TGT PGT EXAM DATE को लेकर की जा रही है, तो देखना काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आप सभी के लिए कितना समय है आपको तैयारी करने के लिए और कब ये आपकी परीक्षा हो रही है। जो जानकारी मुझे मिल रही है वो उसके मुताबिक मैं आप सभी को जानकारी दे रहा हूँ। TGT PGT की फाइनल तिथि को लेकर भी मैं बात करूँगा, साथ ही साथ आपके एग्जाम को लेकर भी। शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से लगातार लंबित भर्तियों को लेकर तैयारी की जा रही है। अभी हाल ही में समाचार पत्रों में आया भी था, आप सभी ने देखा था, जिसमें उन्होंने बताया था कि वो अपना लक्ष्य निर्धारित करके करने की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि हर सप्ताह वो किसी न किसी भर्ती को लेकर टारगेट कर रहे हैं। टारगेट कर, करते हुए उसका जो लक्ष्य है उसको निर्धारित कर रहे हैं और उसके आधार पर भर्ती की परीक्षाओं को लेकर तैयारी कर रहे हैं। अब TGT PGT को लेकर भी उनका कहीं ना कहीं जो लक्ष्य है वो काफ़ी सम, लंबे समय से बना करके रखा हुआ है। इसी तरीके से असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर भी उनका टारगेट है। ये बात बिल्कुल सच है, इसमें किसी तरीके का कोई संशय नहीं है कि पहले जो परीक्षा होगी TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर में से वो आपको देखने के लिए मिलेगी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की, फिर आपकी TGT PGT की परीक्षा होने जा रही है। दोनों ही परीक्षाओं को लेकर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से अपनी जो तैयारियां हैं वो कंप्लीट कर ली गई हैं। और इसी के मुताबिक अगर देखा जाए और TGT PGT और परीक्षा के संबंध में यहाँ पर शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से इस कदर तैयारियां कर ली गई हैं कि यहाँ पर आप सभी के लिए परीक्षा केंद्रों को लेकर भी नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से तैयारी की जा रही है। मैंने आप सभी को हाल ही में बताया भी था कि जो नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का मोटिव है वो यही है कि जल्द से जल्द TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा को करा लेना। लेकिन उत्तर प्रदेश में जल्द का मतलब भी थोड़ा देरी होती है, क्योंकि दिक्कत यह है कि अचानक से किसी परीक्षा को करा पाना अब किसी भी आयोग के बस का नहीं है, चाहे वो आपका यूपीपीएससी हो या फिर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग, क्योंकि सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक उनको परीक्षा केंद्रों को निर्धारित करना है और ऐसे में परीक्षा केंद्रों का टोटा ज़्यादा हो गया है, क्योंकि सिर्फ यहाँ पर सरकारी विद्यालयों को ही परीक्षा केंद्र बनाए जाने के निर्देश हैं, किसी प्राइवेट को नहीं। और इससे पहले ऐसा होता था कि सिर्फ प्राइवेट विद्यालयों के अंदर यहाँ पे कहीं ना कहीं परीक्षा केंद्र बना दिए जाते थे और पेपर तो वैसे भी लीक हो जाते हैं। अब देखना ये होगा कि जो नए निर्देश हैं उसके मुताबिक क्या कोई परीक्षा लीक होगी, क्योंकि उसके बाद अभी तक सिर्फ एक ही परीक्षा आयोजित हुई है और वो है यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती। इसके अलावा पीसीएस परीक्षा दो बार स्थगित हो गई है, आरओ एआरओ रद्द हो गई है, दोबारा से स्थगित होने की कगार पर है और रीज़न क्या है वो आप सभी के सामने है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं नए शिक्षा सेवा चयन आयोग भी फूक फूक के कदम रख रहा है और परीक्षा केंद्र बनाते समय उनका जो मोटिव है वो यही है कि टीजीटी पीजीटी की परीक्षा कराने के लिए कम से कम कम से कम उनको जो दिन चाहिए वो पाँच से छः दिन चाहिए। पहले ये परीक्षा चार दिनों में होती थी, दो दिन टीजीटी की होती थी, फिर उसके बाद में दो दिन पीजीटी की होती थी। इस बार अभ्यर्थियों की संख्या के मुताबिक इस परीक्षा को छः दिन आयोजित किया जा सकता है, जिसमें तीन तीन दिन आप सभी की परीक्षाएं देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पे पालियाँ बढ़ानी पड़ेंगी। अगर पाली बढ़ेगी तो दिन बढ़ाने पड़ेंगे और दिन बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पे तकरीबन एक एक दिन दोनों में बढ़ जाएगा। तो टीजीटी और पीजीटी दोनों को मिलाकर के छः दिन में परीक्षा आयोजित करने की जो कोशिश है वो यहाँ से नई शिक्षा सेवा चयन आयोग की है और उसी के मुताबिक उनका जो काम है वो किया जा रहा है। तकरीबन छः दूनी बारह यानी कि बारह पालियों में आप सभी की परीक्षा को आयोजित किया जाएगा शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से। अगर फिर भी अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होती है तो परीक्षा केंद्रों की संख्या के मुताबिक पालियों की संख्या या दिनों की संख्या ऊपर नीचे हो सकती है, वो डिपेंड करेगा फाइनल डिसीजन पर। अब सवाल ये है कि TGT PGT 2022 की परीक्षा कब तक होने जा रही है और इसको लेकर शिक्षा सेवा चयन आयोग की क्या तैयारियां हैं। तो परीक्षा केंद्रों को लेकर तो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग ने तैयारी शुरू कर दी है और जानने की कोशिश भी की जा रही है कि कहाँ पर कितने परीक्षा केंद्र खाली हैं और किस दिन ये परीक्षा हो सकती है। लेकिन जो मुझे अभी तक जानकारी मिली है, जनवरी को लेकर कोई पॉजिटिव चीज़ अभी तक नहीं मिल पा रही है, यानी कि जनवरी के अंदर TGT PGT की परीक्षा होगी कि नहीं ये अभी पूरे तरीके से कंफर्म नहीं हो पा रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे दिन हैं जहां पे परीक्षा पहले से मौजूद हैं और अगर परीक्षा नहीं है तो महाकुंभ की होने की वजह से परीक्षा को आगे बढ़ाना पड़ रहा है। तो निश्चित तौर पर TGT PGT परीक्षा जो है वो मार्च में जाती ही दिख रही है और मार्च के अंदर भी देखना होगा कि कितने परीक्षा केंद्र खाली मिलते हैं और उसके बाद में अगर फिर भी नहीं मिल पाते हैं तो एक परीक्षा मार्च में दूसरी अप्रैल के अंदर आयोजित किए जाने पर विचार शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से किया जा रहा है। अब सेम TGT PGT को लेकर किया जा रहा है तो असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा भी बीच में आ जाती है। पहले उम्मीद थी कि दिसंबर में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा को करा लिया जाएगा, क्योंकि इसमें कम संख्या में अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है तो कम संख्या होने की वजह से परीक्षा हो सकती है। लेकिन अभी इसको लेकर भी कोई परीक्षा केंद्रों से संबंधित जो डाटा है वो नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के पास में पॉजिटिव नहीं मिला है, इसलिए इस परीक्षा को भी कहीं ना कहीं जनवरी में कराए जाने पर विचार किया जा रहा है। यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती जनवरी में और टीजीटी पीजीटी की परीक्षा मार्च में होती दिख रही है, उससे पहले अब होना संभव नहीं है किसी भी कीमत पर। तो ये तो कंफर्म हो गया है कि टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम आपका मार्च में होगा। अब हो सकता है कि आधा मार्च में हो जाए, आधा फरवरी में, सॉरी अप्रैल में हो जाए, क्योंकि वो डिपेंड करेगा छात्रों की संख्या, परीक्षा केंद्रों की डिमांड के ऊपर। तो ये तो डेट को लेकर बात हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए प्रश्न पत्र के बारे में, यानी कि क्वेश्चन पेपर को लेकर, तो इसके संबंध में भी नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से जो सरकार की गाइडलाइन है उसके अनुरूप तैयारी करनी शुरू कर दी गई है। और जो मुझे जानकारी देखने के लिए मिली है, दिवाली के बाद, दिवाली की छुट्टियों के बाद, यानी कि अगले मंडे को नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं को लेकर जो उसका पेपर तैयार करना है, परीक्षा एजेंसी संबंधित कार्य करने हैं, प्रिंटिंग एजेंसी डिसाइड करनी है, इनसे संबंधित जो निविदाएं उस पर विचार किया जाएगा। और उस होने वाली बैठक में टीजीटी पीजीटी को लेकर जो तिथियां उसको फाइनल करने पर विचार देखने के लिए मिलेगा। यानी कि आने वाला मंडे आप सभी के लिए काफ़ी कुछ लेकर के आएगा। यानी कि अगले बुधवार के बाद में कभी भी नया शिक्षा सेवा चयन आयोग टीजीटी पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती संबंधित परीक्षा केंद्रों के साथ साथ क्वेश्चन पेपर को लेकर भी यहाँ से जो प्रिंटिंग एजेंसी है उससे कहीं ना कहीं जो संबंध है उसको बना करके कोशिश करेगा कि जल्द से जल्द आप सभी के पेपर को बनवा लिया जाए और उसके बाद में आगे की जो चीज़ें उनको कंफर्म कर लिया जाए। अब इसमें लगेगा समय, लेकिन ये तो कंफर्म है कि अब टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम जनवरी में नहीं हो पाएगा। अब आपका एग्ज़ाम मार्च के अंदर ही देखने के लिए मिलेगा या मार्च के आगे अप्रैल के स्टार्टिंग में देखने के लिए मिल सकता है, जो जानकारी नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से मिली है। और ये पूरे तरीके से सटीक सही जानकारी अधिकारियों के माध्यम से दी गई है, वही मैं आप सभी को बताया हूँ। आप लोग इसके आधार मान करके तैयारी कर सकते हैं। अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ लेना, क्योंकि अभी टीजीटी पीजीटी बहुत सारे ऐसे काम करने जिसके लिए तेरह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों के Admit Card करना, परीक्षा केंद्र बनाना और भी बहुत सारी चीज़ें, और उनके लिए अभी भी पर्याप्त डाटा नहीं मिल पाया। Thank you for watching this video.